हालेलुया। प्लीज बैठ जाए। आए छोटी दुआ करें और प्रभु से कहे, प्रभु तेरे वचन के द्वारा प्रभु तू आज मुझसे बात कर, तेरी बातों को प्रभु मैं सुनना चाहता हूँ, सीखना चाहता हूँ। हाथों को उठाकर कहे, प्रभु तेरे वचन के द्वारा मुझसे बात कर। वचन आपके जीवन में बहुत कुछ कर सकता है। प्रभु कहता है आप सत्य को जानोगे और सत्य आपको रिहा करेगा, मुक्त करेगा। हालेलुया। कहे प्रभु से, प्रभु मैं आज सत्य को जानना चाहता हूं और वो सत्य, तेरा सत्य, तेरा वचन आज मुझे रिहा करे। मैं थोड़ी मिनट आपको देता हूं, आप अपने मनों में दुआ करें, दिल से दुआ करें, प्रभु तेरे वचन के द्वारा आप मेरे साथ बात करें, ताकि आज आपका वचन सुनना प्रभु मेरे जीवन में आशीषों को लेकर आए। प्रभु यीशु के नाम में आमीन, आमीन। हम प्यारों पिछले कुछ समय से देख रहे हैं कि हमें नेक्स्ट लेवल ऑफ अनॉइंटिंग, अभिषेक के अगले स्तर में जाना है। हाथों को उठाए और कहे, मुझे अभिषेक के अगले स्तर में जाना है और उसके लिए जो जो करना है वो हम आपको सिखा रहे हैं। अब ऐसे कुछ लोग होंगे जो कहेंगे ये पास्टर्स क्यों अभिषेक अभिषेक कर रहे हैं, कलीसिया के कई प्रश्न है, शादी का है, पढ़ाई का है, ये है वो है, ये मसलों के ऊपर काम करने के बदले सिर्फ अभिषेक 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 क्यों कर रहे हैं? क्योंकि यशायाह दस ट्वेंटी सेवन में प्रभु का वचन कहता है, जब अभिषेक आता है वो हर जुए को नष्ट कर देता है। हालेलुया। वो आपका शादी का प्रश्न हल करेगा। उसकी गवाही आने दिनों, आने वाले दिनों में आ रही है। सालों से रुकी हुई शादी जब अभिषेक पाया, अभिषेक में बढ़े, वो जुए से प्रभु ने उनको रिहा किया है। तैयार रहे आने वाले दिनों में वो गवाहियों के लिए। हालेलुया। आप जब अभिषेक में बढ़ते हो, अपने आप आपके जीवन से हर एक जुए, मैंने कहा हर एक जुआ, बोले हर एक जुआ, हर एक प्रश्न हल होने वाला है, कोई बाकी नहीं रहेगा। फिक्र मत करिए। हर एक रोग की एक ही दवा है, परमेश्वर की सामर्थ हमारे जीवनों में काम करे, यीशु मसीह की सामर्थ हमारे जीवनों में बहती जाए और वो बढ़े, इतनी बढ़े कि उसके सामने हमारे प्रश्न टिक न पाए, उसके सामने हमारी समस्याएं टिक न पाए। आमीन। और इसलिए वो सामर्थ में हमें बढ़ना है। हालेलुया। पहला सैमुअल उसका नौवां अध्याय प्लीज आप अपने बाइबल में निकालेगा। पहला सैमुअल उसका अध्याय नौ। यहाँ पर जब शमूएल को परमेश्वर ने बताया कि तुझे साउल करके एक व्यक्ति है, उसे राजा करके अभिषेक करना है, तब ये साउल जो था उसके विषय में यहाँ पर लिखा गया है वो क्या कर रहा था। पहला शमूएल नौवां अध्याय और पहली आयत हम पढ़ना चाहते हैं। बिन्यामीन के गोत्र के किस नाम का एक पुरुष था जो अबी के पुत्र बकोरत का परपोता और सरोर का पोता और अबीएल का पुत्र था। वह एक बिन्यामीनी पुरुष का पुत्र और बड़ा शक्तिशाली सुरमा था। उसके साउल नाम एक जवान पुत्र था जो सुंदर था और इज़राइल में कोई उससे बढ़कर सुंदर न था। वह इतना लंबा था कि दूसरे लोग उसके कंधे ही तक आते थे। जब साउल के पिता किसकी गधिया खो गई, तब किसने अपने पुत्र साउल से कहा, एक सेवक को अपने साथ ले जा और गधियों को ढूंढ ला। ये जो साउल करके व्यक्ति था उसको परमेश्वर ने राजा बनाने के लिए अभिषेक किया था, करना चाहता था, और इसको उसके पिता ने एक काम सौंपा था। वो काम क्या था? एक सेवक को अपने साथ ले जा और गधियों को जो खो गई है उससे ढूंढ ला। क्या काम था साउल का? उसके पिता ने यह जिम्मेदारी दी थी, तुझे खो गई गधियों को लेकर आना है, उसे ढूंढना है। और वो गधियों को ढूंढने के लिए गया, लेकिन वहां लिखा है फिर बिन्यामीन के देश में गए परंतु गधिया न मिली। पांचवी आयत, तब वे सूफ नामक देश में आए। तब साउल ने अपने साथ के सेवक से कहा, आ हम लौट चले, ऐसा न हो कि मेरा पिता गधियों की चिंता छोड़कर हमारी चिंता करने लगे। इन्होंने बहुत ढूंढा लेकिन इनकी गधिया नहीं मिली। वो टाइम में गधिया प्रॉपर्टी कहलाती थी, पैसे थे वो उनके, वो उनकी माल मिलकत थी और वो खो गई थी। और जब इसके पिता ने कहा तू ढूंढ कर ला, वो ढूंढने गया लेकिन उससे वह नहीं मिली। और वो ढूंढ ढूंढ कर थक गए हैं और अब हार मानकर कहते अब हम वापिस जाए, क्योंकि अगर हम वापिस नहीं गए तो हमारा पिता हमारी चिंता करेगा। अब गधियों को छोड़ो, वो मिलने वाली नहीं है, हमें हमारे पिता के पास वापस जाना चाहिए। तब उसके साथ जो था उसने कहा, छठवीं आयत, उसने उससे कहा, सुन, इस नगर में परमेश्वर का एक जन है जिसका बड़ा आदर मान होता है, और जो कुछ वह कर, कहता है वह बिना पूरा हुए नहीं रहता।
अब हम उधर चले, संभव है वह हमको हमारा मार्ग बताए कि किधर जाए। जब इनका काम नहीं हो रहा था, जब इनकी गधिया, इनकी प्रॉपर्टी जो खो गई है वो नहीं मिल पा रही थी, ये कहते हैं अब हम हार चुके हैं, हमारी ओर से सब प्रयत्न कर लिए लेकिन हमारा काम नहीं हुआ, अब चलिए हम परमेश्वर के दास के पास जाते हैं। यहाँ एक परमेश्वर का दास है, हम उसके पास जाएंगे और वो हमें जरूर न जरूर कुछ न कुछ रास्ता दिखा सकता है। और वे लोग परमेश्वर के पास गए और जब ये लोग जा रहे थे तब ये लोग अंदर में चर्चा करते हैं। साउल ने अपसे, अपने सेवक से कहा, सुन, यदि हम उस पुरुष के पास चले, मतलब प्रभु के दास के पास, तो उसके लिए क्या ले चले? क्योंकि वो समय में कोई भी प्रभु के दास के पास खाली हाथ नहीं जाता था। और वो क्या कहता है, आठवीं आयत, सेवक ने फिर साउल से कहा, मेरे पास तो एक सेकेल चांदी की चौथाई है, वही मैं परमेश्वर के जन को दूंगा कि वह हमको बताए कि किधर जाए। वो एक सेक्रीफाइस के साथ प्रभु के दास के पास जाते हैं क्योंकि उनका मसला, उनका प्रश्न हल नहीं हो रहा। परमेश्वर के दास के पास, प्रभु के पास जब वे जाते हैं, उनके पास जो कुछ बचा हुआ था वो कहता है मेरे पास तो एक सेकेल चांदी की चौथा है, मतलब कुछ पैसे हैं, लेकिन ये मैं प्रभु के दास को दो, दे दूंगा। मैं प्रभु के भवन में, प्रभु की उपस्थिति में, प्रभु के दास के पास जब कुछ पाने के लिए जा रहा हूं, मैं खाली हाथ नहीं जाऊंगा। प्यारो, जब आप अभिषेक में बढ़ रहे हैं, ये बात बहुत ही महत्वपूर्ण है प्यारो। आप जितना पाते हो प्रभु के प्रति धन्यवादी बने रहे। जब जब प्रभु आपको कुछ बातों के लिए ब्लेस करता है, गवाहियां खड़ी करता है, अभिषेक करता है, कोई चंगाई होती है, जब चमत्कार होता है, प्रभु आपकी जरूरत को पूरा करता है, तब और इवन जब उसको लेकर आप प्रभु के पास आते हो, खाली हाथ आपको नहीं आना है प्यारो। जब आप प्रभु के चरणों में आते हो, जो भी हो, वो एक रुपया भी हो सकता है, दस रुपया भी हो सकता है, दस हजार भी हो सकता है। प्रभु ने जो आपको ग्रेस दी है, प्रभु ने जो आपको कृपा दी है, ये आपका हृदय बताएगा कि मेरा हृदय कैसा है। मैं जब प्रभु के पास जाता हूं, मैं क्या खाली हाथ जाता हूं? अगर खाली हाथ जाता हूं मतलब मैं धन्यवादी नहीं हूं। न सिर्फ हमें मुंह से धन्यवाद करना है, हमें जो कुछ भी प्रभु ने दिया है उसके द्वारा भी प्रभु का धन्यवाद करना है प्यारो। जब कहीं, जब भी प्रभु आपको कुछ बातों से ब्लेस करता है, तुरंत कुछ बोइए प्यारो। खाली हाथ प्रभु के चरणों में मत जाइए।
बिना कुछ प्रभु को दिए मत आइए, क्योंकि ये चीज आपकी आशीषों को रोकेगी प्यारो। ये चीज आपके जीवन में बड़े बड़े ब्लेसिंग को रोकेगी। प्रभु देखेगा मैंने जीवन में, इसके जीवन में एक गवाही खड़ी करी, लेकिन उसने मुझे कुछ नहीं, मेरे लिए कुछ नहीं किया। आप एक गवाही जो भी आपको लग रहा है जो बड़ी गवाही है वो अभी नहीं हुई है, म-, मतलब बड़ा काम अभी कोई बाकी है, लेकिन ये एक काम हो गया है। वो काम के लिए आप कितना वफादारी दिखाई, वो काम के लिए आपने कितना धन्यवाद किया मुंह के द्वारा, गवाही के द्वारा, कुछ प्रभु को देने के द्वारा। अगर वो छोटी एक चीज के लिए, छोटे काम के लिए आपने वफादारी दिखाई, प्रभु आपके लिए बड़े काम के लिए आपके ऊपर फेथ रखेगा। आमीन, हालेलुया। अभी जो हम देख रहे हैं वो कुछ नहीं है, आने वाले दिनों में प्रभु इससे भी बड़े और अद्भुत काम करने जा रहा है प्यारो। ये सिर्फ हम आपको उत्साहित करने के लिए नहीं कह रहे, लेकिन ये प्रभु की आत्मा की इच्छा है प्यारो, जिसके जरिए प्रभु का राज उन लोगों के तक पहुंचे जो प्रभु से दूर है। आमीन। आपके जीवन में बड़ी गवाहियां खड़ा करके प्रभु लोगों को बताएंगे कि मैं कौन हूं, मैं जिंदा खुदा हूं जो परमेश्वर के लोगों की सु-, सुनता हूं और उनके जीवन में भलाई के काम करता हूं। हालेलुया। लेकिन आपको और मुझे प्रभु के प्रति विश्वास योग्य बना रहना है। आपके जीवन में आज जो किया, अगर उसके लिए विश्वास योग्य नहीं हो तो कल के लिए प्रभु कैसे विश्वास करेगा? आज के लिए आप धन्यवाद नहीं दे रहे हो, आज के लिए आप गवाही नहीं दे रहे हो। कई गवाहियां तो हमें तब पता चली जब हमने आपसे पूछा या तो आपने हमें कहा, सालों बीत गए थे लेकिन आप कभी नहीं बोले। प्रभु के कामों को डांट रखने के लिए प्रभु ने नहीं किया हमारे जीवन में, उसे गाड़ कर नहीं रखना है, उसे डिक्लेयर करना है, उसे जाहिर करना है, उसके द्वारा प्रभु को महिमा देना है। अपने जीवन में किए हुए कामों के लिए प्रभु को महिमा दो प्यारो। मुंह से ही नहीं, सिर्फ वर्शिप का टाइम हो तब धन्यवाद कर दिया नहीं, गवाहियां दो उसके लिए। वो भले पांच रुपये भी हो, प्रभु देखेगा आपका हृदय। हालेलुया। वो स्त्री जो परमेश्वर के पास आई, उसके पास लाखों करोड़ों रुपये नहीं थे, लेकिन धन्यवादी हृदय था। यीशु मेरे पास भले लाखों करोड़ों रुपये नहीं है, लेकिन मैं दो टाइम का खाना खा सकती हूँ। मेरे पास जो ये दो पैसा है, दो दमड़ी है, मैं यीशु आपको देती हूँ। आपने मेरे जीवन में जो कुछ किया है, भले मैं करोड़पति नहीं हूं, मैं जिंदा हूं, मैं तेरा धन्यवाद करती हूँ। हालेलुया। जो कुछ था वो देकर वो प्रभु का धन्यवाद करती है और यीशु से सराहत है। लाखों पतियों को प्रभु यीशु ने नहीं सरा, वो स्त्री को सरा, क्योंकि वो धन्यवादी हृदय के साथ आई थी। उसके पास कम था, छोटा था, लेकिन वो छोटा यीशु की नजरों में वो पैसा जो कम था वो प्रभु की नजरों में महत्वपूर्ण बन गया, क्योंकि उसने सैक्रिफाइस से दिया था, वो उसका सब कुछ था, दो दमड़ी। हालेलुया। वो धन्यवादी हृदय से आई यीशु के पास, परमेश्वर के भवन में। आप जब परमेश्वर के भवन में आओ प्यारो, खाली हाथ नहीं जाना है। ये कहता है हमारे पास चांदी के एक सेकेल है, चलो उसको लेकर प्रभु के दास के पास जाते हैं। वे लोग प्रभु के दास के पास जाते हैं और उसके बाद चौदहवीं आयत में लिखा है, वे नगर में चढ़ गए और जो ही नगर के भीतर पहुंचे त्यों ही शमूएल ऊंचे स्थान पर चढ़ने के लिए विचार से उनके सामने आ रहा था। हालेलुया, हालेलुया। जब उन्होंने बलिदान के साथ प्रभु के चरणों में जाने के लिए ठान लिया कि मैं जो भी मेरे पास है वो प्रभु के दास को दूंगी, दूंगा, और फिर वो ठान कर वे आगे बढ़े, प्रभु का दास उनको सामने से मिलने को आया। हालेलुया। जब आप धन्यवाद की भेंटों के साथ प्रभु के चरणों में आओगे, मिरेकल आपको सामने से मिलने के लिए आएगा। हालेलुया। हमें चाहिए इसलिए नहीं बोल रहा हूँ, ये आपकी ब्लेसिंग को रोक सकता है, इसलिए मैं आपको सिखा रहा हूँ। जो हम करते वो ही हम आपको सिखाएंगे और कुछ नहीं सिखाएंगे। हालेलुया। ये गंभीरता के साथ हम प्रभु के दास के पास जा रहे हैं, प्रभु के भवन में जा रहे हैं, हम खाली हाथ नहीं जा सकते, हमें कुछ लेकर जाना चाहिए। उनको सीरियसनेस थी कि हम कहाँ जा रहे हैं। नींद से जाग कर नहीं आ गए थे, खटिया से उठकर नहीं आ गए थे। गंभीरता के साथ मैं कहाँ जा रहा हूं, वहां मुझे कैसे प्रिपेयर होना चाहिए, कौन सी तैयारी मुझे करनी चाहिए, खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। अगर मुझे कुछ पाना है तो मुझे कुछ करना पड़ेगा। हालेलुया। बिना रनवे प्रिपेयर किए प्लेन को लैंड करवाने की बात मत करिए। अपने आप को तैयार करिए नेक्स्ट लेवल के अभिषेक के लिए। अभिषेक प्रभु उंडेलेगा, अभिषेक देगा, वो सामर्थ आपके जीवन में काम करने लगेगी। जो अभी तक जो जुए नहीं टूटे उससे भी तोड़कर अद्भुत गवाहियां आपके जीवन में लेकर आएगी। लेकिन उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर करें। जो भी कमी घटी वचनों के द्वारा प्रभु बता रहा है उसे दूर करिए। ये लोगों ने अपने आप को प्रिपेयर किया, वो गंभीरता से ले रहे थे, लाइटली नहीं, नहीं ले रहे थे। कितने लोग हैं जो प्रभु के भवन में, प्लीज मूवमेंट बंद कर दीजिए, अब कोई खड़ा यहां वहां घूमेगा नहीं, मूवमेंट बंद। प्रभु के दास जब, अ, प्रभु के दास के पास ये लोग जब जा रहे थे, तब ये लोगों ने लाइटली नहीं लिया कि वो चलो चले जाते, काम हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो भी कोई बात नहीं, लॉटरी लगी तो भी प्रभु का धन्यवाद, नहीं लगी तो भी प्रभु का धन्यवाद। ये लोग गंभीरता से जा रहे थे, एक्सपेक्टेशन के साथ नहीं, प्रभु का दास उससे हम जब मिलेंगे प्रभु हमें आशीष जरूर देंगे, हमारी खो गई गदिया को हम जरूर पाएंगे। Hallelujah, hallelujah. प्यारो, गंभीरता से आए, आने वाले संडे और बहुत अद्भुत काम प्रभु यहां पर करने जा रहे हैं। आपकी प्रिपरेशन तय करेगी आप कितना लूट कर जाओगे यहां से। आप इतना सब काम हो रहा है फिर भी खाली हाथ भी जा सकते हो और यहां से भर भर कर लूट लूट कर आशीषों को पाकर भी घर जा सकते हो। हालेलुया।
बहुत बड़ी भीड़ यीशु के पीछे चल रही थी, ढेर सारे लोग यीशु को छू रहे थे, कोई चंगा नहीं हुआ। एक स्त्री प्रिपरेशन के साथ, फेथ के साथ, मैं आज खाली हाथ नहीं जाऊंगी, मैं छूऊंगी और मैं चंगी हो जाऊंगी, मैं आज खाली हाथ नहीं जाऊंगी करके फेथ के साथ, प्रिपरेशन के साथ, तैयारी के साथ, सब कुछ बाजू पर रखकर रिस्क लेकर यीशु को छूने के लिए आई। क्योंकि तब के समय में अगर किसी बहन को लहू बहने की बीमारी होती, किसी के बीच वो चली जाती, उसे अशुद्ध कहलाया जाता था, उसे लोग मारते भी अगर वो जाहिर हो जाते, क्योंकि लोग उसे अशुद्ध कहते थे उन सम, वो समयों में वो पकड़ी जाती तो लोग उसे मारते या तो उसके विरुद्ध एक्शन लिया जाता। लेकिन उसने रिस्क लिया, चाहे कुछ भी हो जाए, रिस्क लेना पड़े, चाहे भीड़ के बीच मुझे धक्के खाने पड़े, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं विश्वास के साथ यीशु को छू लूंगी, खाली हाथ मुझे नहीं लौटना है। हालेलुया। ओ रिबेना मारा लाबारा। आप में से कितने लोग हैं जो आने वाले दिनों में प्रिपरेशन के साथ यहां पर आएंगे? ऐसा ना हो जब प्रभु अभिषेक को पोर आउट करे, आपके बीच उंडेले, आप खाली हाथ रह जाओ, रह जाओ प्यारो। हमें तैयारी करनी है। बोलो मुझे तैयार होकर जाना है। जब भी मैं प्रभु के चरणों में आऊं, जब भी मैं कुछ प्रभु की उपस्थिति में जाऊं, मैं तैयारी के साथ जाऊंगा, तैयारी के साथ जाऊंगी। हालेलुया, हालेलुया। ऐसी जमीन बनी है जो तैयार हो बारिश को सोखने के लिए। ऐसी जमीन नहीं जिसके ऊपर बारिश गिरे लेकिन बह जाए। हमें सोखना है बारिश को, प्रभु की आत्मा की बारिश को। हालेलुया। ये लोग तैयारी के साथ गए प्रभु के दास को मिलने के लिए। उन, उन्होंने ये सोचा था हम दास को मिलेंगे, वो हमें बताएंगे कि हम फेल गए, गद्दियां नहीं मिली, कहाँ जाए, क्या करें कि हमें गद्दियां मिल जाए। और उनको प्रभु का दास सामने से मिलता है। पंद्रहवीं आयत, साउल के आने से एक दिन पहले यहोवा ने शमूएल को यह चिता रखा था, कल इसी समय मैं तेरे पास बिन्यामीन के देश से एक पुरुष को भेजूंगा, उसी को तू मेरी इजरायली प्रजा के ऊपर प्रधान होने के लिए अभिषेक करना, और वह मेरी प्रजा को पलिश्तियों के हाथ से छुड़ाएगा, क्योंकि मैंने अपनी प्रजा पर कृपा दृष्टि की है, इसीलिए, इसीलिए कि उनकी चिल्लाहट मेरे पास पहुंची है। हालेलुया। जब ये प्रभु का दास अगले दिन प्रभु के चरणों में बैठा हुआ था, तब ही प्रभु ने उससे बता दिया था। क्या बता दिया था? मैं कल एक व्यक्ति को भेजने वाला हूं, उसके लिए तुझे क्या करना है? उसकी गधियों के लिए दुआ करना, उसकी गधियां मिल जाए।
उसके लिए दुआ करना, उसके ऊपर अभिषेक उतर आए। हालेलुया। उसके लिए दुआ करना, उसके ऊपर अभिषेक उतर आए, क्योंकि अभिषेक आएगा तो अपने आप जो कुछ खो गया है वो वो पा लेगा। हालेलुया। प्यारो, आप यहाँ कुछ और पाने के लिए आए हो, लेकिन आप परमेश्वर की सामर्थ को पाने के लिए अपनी प्यास बढ़ाओ। आप कहिए, प्रभु मैं गधियों के लिए तेरे पास आया था, मैं मेरे कर्जे के लिए, मैरिज के लिए, पढ़ाई के लिए, मैं मेरे जीवन में जो मेरी जरूरत है पूरी नहीं है उसके लिए आया था, लेकिन मुझे उससे भी बढ़कर एक चीज है जो तू मुझे देना चाहता है वो पाना है, और वो है तेरा अभिषेक, वो है तेरी सामर्थ। हालेलुया। और जब वो सामर्थ आएगी, अपना आप जो कुछ खोया है मैंने वो उसको, उसको मैं पालूंगा। प्रभु के दास को प्रभु ने ये नहीं किया गधियों के लिए दुआ कर, प्रभु के दास को प्रभु ने किया, कहा अभिषेक के लिए दुआ कर। दो, दो महीनों से प्रभु के दासों को प्रभु ने यही कहा है, सिर्फ अभिषेक के लिए दुआ कर, गधिया अपने आप मिल जाएगी, जरूरत अपने आप पूरी हो जाएगी, मैरिज के द्वार अपने आप खुल जाएंगे, पढ़ाई में आप अव्वल होंगे जब अभिषेक में बढ़ोगे। सालों से जो ब्लेसिंग की वेट कर रहे थे, अभिषेक वो हर जुए को तोड़ेगा। हालेलुया, हालेलुया। हर द्वार को खोलेगा, जो आपके द्वार खुलेंगे, बिजनेस में आप ब्लेस होगे, हर बीमारी आपको छोड़कर चली जाएगी, क्योंकि आप अभिषेक पा रहे हो, जो हर एक ताले की एक ही चाबी है, और वो है प्रभु की सामर्थ। हालेलुया। और इसीलिए पौलुस कहता है, हम सिर्फ मु-, बात, बातों के सुसमाचार को लेकर नहीं आए आपके पास जब आए, हम परमेश्वर की सामर्थ को भी लेकर आए। हालेलुया। सिर्फ बातों से काम नहीं होगा प्यारो, अभिषेक हमारे लिए जरूरी है। प्र-, आप सोचोगे ये प्रभु के दास क्यों नेक्स्ट लेवल नेक्स्ट लेवल कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक जो हमने पाया है वो काफी नहीं है। अभी भी कुछ द्वारों को खोलना है, अभी भी कुछ बातों को हमारे जीवन में होना बाकी है, और उसके लिए नेक्स्ट लेवल, अगला अभिषेक, अगला स्तर, अगली सामर्थ को हमें पाना जरूरी है। हालेलुया, हालेलुया। प्रभु के दास को यहाँ प्रभु ने ये नहीं कहा तू उसकी गधियों के लिए दुआ कर, प्रभु के दास को प्रभु ने कहा अभिषेक करना। हालेलुया। और वो क्या करेगा? जब उसका अभिषेक किया जाएगा, वो अपनी प्र-, मेरी प्रजा को पलिश्तियों के हाथ से छुड़ाएगा। हर शत्रु से प्रभु आपको रिहा करेगा। जब आप अभिषेक को ले लेकर यहां से जाओगे, कोई शत्रु आपके सामने टिक नहीं पाएगा। विश्वास करते हो तो बोलिए आमीन।
हालेलुया। आप सिर्फ एक ही बात की परवाह करें, मैं अभिषेक में कैसे बढ़ूं, मैं सामर्थ में कैसे बढ़ूं, बाकी का सब कुछ वो सामर्थ ही कर डालेगा। आमीन। ये प्रभु के दास ने जब प्रभु से पाया तब उसने क्या करा, करा बीसवीं आयत, और तेरी गधियां जो तीन दिन से हुए खो गई थी उनकी कुछ भी चिंता न कर, क्योंकि वे मिल गई है। इज़राइल में जो कुछ मनभाव है वह किसका है? क्या वह तेरा और तेरे पिता के सारे घराने का नहीं है? साउल ने उत्तर दिया, क्या मैं बिन्यामीनी अर्थात सब इज़राइली गोत्रों में छोटे गोत्र का नहीं हूं? क्या मेरा कुल बिन्यामीनी, बिन्यामीन के गोत्र में सारे कुलों में छोटा नहीं है? इसलिए तू मुझसे ऐसी बातें क्यों करता है? जब प्रभु के दास ने उससे कहा कि मैं तेरा अभिषेक करने वाला हूं और ये बातें प्रभु ने मुझे बताई है, तब वो कहता है, प्रभु का दास, प्रभु के दास से कहता है, तू मुझसे ऐसी बातें क्यों कर रहा है? मैं क्यों- मैं तो बहुत ही छोटा हूं, मेरा गोत्र, मेरा परिवार बहुत ही छोटा है, हम कोई बड़ी चीज की आशा नहीं रखते क्योंकि हम तो बहुत ही छोटे हैं। आपने जो चीजों की आशा नहीं देखी वो भी आप पाने वाले हो जब इस अभिषेक में आप बढ़ोगे। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। कभी भी अपने आप को लिमिट मत करिए, कभी भी मत सोचे कि बस इतना ही हो सकेगा, इससे ज़्यादा मेरी कैपेसिटी नहीं है। आपकी इस कैपेसिटी से बढ़कर परमेश्वर अपनी कैपेसिटी अंदर आप, आपके अंदर उंडेल रहा है। आप, आपकी सामर्थ, आपके ज्ञान, आपकी एलिजिबिलिटी से बढ़कर प्रभु अपनी सामर्थ, अपना ज्ञान, अपनी योग्यता आपके अंदर उंडेल रहा है। हालेलुया। कई भेड़ों ने जिन्होंने परमेश्वर के दासों की बातों को सीरियसली लिया, जो जो कहते गए करते गए, प्रभु में बढ़ते गए, उसके अभिषेक में बढ़ते गए, आज वो वो कमा रहे जो उनके सर्टिफिकेट, उनकी मार्कशीट पर वो कभी नहीं पा सकते। आज इतनी अच्छी सैलरी की जॉब वे कर रहे हैं। हालेलुया। कोई गवर्नमेंट बंदा भी ना पाए उतनी सैलरी वो ले रहे हैं आज की तारीख में, क्योंकि उन्होंने प्रभु के बात, दासों की बातों को गंभीरता से लिया, सीखा प्रभु में कैसे बढ़े, उसकी सामर्थ को कैसे पाए, और वो सामर्थ आज उनकी एलिजिबिलिटी, योग्यता से भी बढ़कर उनके जीवन में आशीषों को लेकर आई है। हालेलुया। आपको और मुझको प्यारो प्रभु की सामर्थ को पाना है। आप भले ही छोटे हो, आपको योग्य न समझते हो, लेकिन उससे बढ़कर आशीषों को प्रभु आपको देने जा रहा है। बीसवीं आयत वहां लिखा है, सॉरी ट्वेंटी सिक्स आयत, सवेरे वे तड़के उठे और पो फटते सैमुअल ने साउल को छत पर बुलाकर कहा, उठ, मैं तुझको विदा करूंगा। तब साउल उठा और वह शमूएल वह और सैमुअल दोनों बाहर निकल गए। और फिर वहां लिखा है दसवां अध्याय पहली आयत, तब सैमुअल ने कुप्पी तेल लेकर उसके सिर पर उंडेला और उसे चूमकर कहा, इसका कारण यह नहीं है कि यहोवा ने अपने निज भाग के ऊपर प्रधान होने के लिए तेरा अभिषेक किया है। आज जब तू मेरे पास से चला जाएगा तब राहेल की कब्र के पास जो बिन्यामीन के देश की सीमा पर से, से, सेलसा में है, दो जन तुझको मिलेंगे। जिन गधियों को तू ढूंढने गया था वे मिल गई है। और सुन, तेरे पिता गधियों की चिंता छोड़कर तुम्हारे कारण कुढ़ता हुआ कहता है कि मैं अपने पुत्र के लिए क्या करूं। परमेश्वर के दास ने ये साउल को अभिषेक किया। क्या किया? कुप्पी में तेल लेकर, लेकर उनके सिर, सिर पर उंडेला और कहा, आज से तेरा अभिषेक किया जाता है इस प्रजा के ऊपर राजा ठहरने के लिए। और उसके बाद क्या हुआ? अभिषेक के बाद वो कहता है, जब तू जाएगा फलानी जगह के पास दो लोग मिलेंगे और कहेंगे वो गधिया जिसे तू ढूंढ रहा था वो मिल गई है। हालेलुया। पहले सामर्थ पाओ, गधिया अपने आप मिल जाएगी आपके हाथ में। गधियों के पीछे दौड़ो या तो प्रभु के पास जाओ और सामर्थ पाओ और गधिया अपने आप आ जाए, जरूरतें अपने आप पूरी हो जाए, चमत्कार अपने आप आए, जॉब के द्वारा अपने आप खुले। Hallelujah, hallelujah. हाथ उठाकर कहिए, प्रभु मैं जरूरतों के पीछे नहीं दौड़ना चाहता, लेकिन मैं तेरी सामर्थ को पाना चाहता हूं। प्रभु तेरा वचन कहता है, यहोवा और उसकी सामर्थ को ढूंढो। प्रभु मुझे तेरी सामर्थ को ढूंढना है और उसे और अधिक पाना है, क्योंकि जब मैं अभिषेक पालूंगा और ज्यादा पालूंगा, अपने आप मेरी जरूरतों को पूरा होना ही होना है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। पांचवीं आयत में लिखा है, दसवें अध्याय पांचवीं आयत में, तब तू परमेश्वर के पहाड़ पर पहुंचेगा जहां पलिश्तियों की चौकी है, और जब तू वो नगर में प्रवेश करे नबियों का एक दल मिलेगा, वो धन्यवाद करता होगा, और जब वे धन्यवाद करते होंगे तेरे पर मेरा आत्मा बल से उतरेगा, तू भी नबूवत करने लगेगा और पूर्ण रीति से परिवर्तित हो जाएगा। हालेलुया। तू पूरी रीति से बदल जाएगा आज के बाद।
प्रभु आपको, आपके जीवनों को बदलना चाहते, चाहता है। कई लोग यीशु पर विश्वास किया, हाँ, विश्वास करने के कारण स्वर्ग में चले जाएंगे, लेकिन आज भी रोने धोने वाला जीवन जी रहे हैं। आज भी उनके जीवन में मिरेकल्स नहीं है, आज की उनके जीवन में गवाहियां नहीं है, आज भी उनके जीवन में कोई परिवर्तन नहीं आया है, आज भी वो निराशा में है, आज भी वो डिप्रेशन में है, क्योंकि वो अपनी जरूरतों के पीछे दौड़ रहे हैं। वो परमेश्वर की सामर्थ को पाने के लिए मेहनत नहीं कर रहे। प्रभु के दास जो सिखा रहे वो नहीं कर रहे। यूं ही सामर्थ नहीं उतरती, हमें अपने आप को प्रिपेयर करना पड़ता है। यूं ही अभिषेक नहीं उतर जाता। उद्धार मुफ्त में है प्यारो, लेकिन अभिषेक मुफ्त में नहीं है। आपको मुझको कुछ करना पड़ता है प्यारो। जो भी सिखाया जाता है गंभीरता से लीजिए, बढ़िए अभिषेक में, और जब आप बढ़ोगे आपका जीवन परिवर्तित हो जाएगा। आप सेम नहीं रहने वाले हो। अगर आपने इस सामर्थ्य में बढ़ने को, बढ़ने के लिए निश्चय कर लिया है, नहीं मैं बढ़ूंगा चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे बढ़ना ही बढ़ना है, मैं गधियों के पीछे नहीं दौड़ूंगा, मैं मेरी जरूरियातों के पीछे नहीं दौड़ूंगा। कई लोग आप में से ऐसे, ऐसे जब कोई दुआएं नहीं सुनी जाती आप कुड़कुड़ाहट करते हो, ये दुआ नहीं सुनी गई, वो दुआ नहीं सुनी गई। अरे गधियों के पीछे दौड़ना बंद करिए, यीशु मसीह में बढ़िए, परमेश्वर में बढ़िए, सामर्थ को पाए, अभिषेक को पाए। जब अभिषेक बढ़ेगा अपने आप गधियां आ जाएगी, अपने आप जरूरतों की पूर्ति हो जाएगी। हालेलुया। अभी वो पहाड़ नहीं हटाए, लेकिन क्योंकि आपके अंदर अभी भी वो अभिषेक, वो सामर्थ नहीं आए। आप बोलते हैं आपके बोल, बोलने में ताकत नहीं है, सामर्थ नहीं है, क्योंकि अब अभिषेक में आप नहीं बढ़े हो। आप परिवर्तित तब हो जाओगे जब आप अभिषेक में बढ़ो, बढ़ोगे। आमीन, हालेलुया। प्रभु समय कहना है, प्रभु मुझे अभिषेक में बढ़ना है, मुझे सामर्थ में बढ़ना है। गधियों के पीछे मैं मेरा टाइम नहीं बिगाड़ूंगा। मैं एक ही चिंता करूंगा सुबह शाम, मैं अभिषेक में सामर्थ में कैसे बढ़ूं। आमीन। जब प्रभु का दास साउल अब अभिषेक किया गया और उसे कुछ दल मिला, उसके साथ वो नबूवत करने लगा, प्रोफेसी करने लगा। तब ग्यारहवीं आयत में वहां लिखा है, जब उन सबों ने जो उससे पहले से जानते थे यह देखा कि वह नबियों के बीच में नबूवत कर रहा है, तब आपस में कहने लगे कि इसके पुत्र को क्या हुआ? क्या साउल भी नबियों में का है? अरे ये भी नबी है, ये तो किसका पुत्र है? इसका पिता तो नॉर्मल सामान्य छोटे गोत्र से, छोटे परिवार से है, क्या ये किसका पुत्र नहीं है? ये कहां से नबी बन गया?
लोग आपको देखकर मुंह में उंगली डाल देंगे, ये कैसे इतना आशीषित हो गया, ये कैसे इतना ऊपर उठ गया, इसके लिए ये द्वार कैसे खुल गया, हम तो मेहनत कर करके थके, ये द्वार नहीं खुल रहा था, इसके लिए कैसे खुल गया। या अभिषेक पाए हुए लोग हो गए। आमीन। अब परमेश्वर की सामर्थ पाए हुए लोग हो गए। यह प्रभु का दास जब सामर्थ को, अभिषेक को पा लिया, लोग मुंह में उंगली डालने लगे, कहने लगे, इसके, इसके बाप को तो देखो। बारहवीं आयत, वहां एक मनुष्य ने उत्तर दिया, भला उनका बाप कौन है? इस पर यह कहावत चलने लगी, क्या शाऊल भी नबियों में का नहीं है? उसका पिता नॉर्मल इंसान था, आम आदमी था, छोटे गोत्र से था, लेकिन पूर्वजों से चले आते श्राप भी यहां टूट गए जब अभिषेक आया। यहां से एक बड़ा परिवर्तन आया। आप वो पीढ़ी हो जहां से बदलाव शुरू हो गया है। आपके आने वाली जनरेशन ब्लेसेड होगी, आपके आने वाली जनरेशन आशीषित होगी, आपके आने वाली जनरेशन में प्रभु ब्लेसेड लोगों को खड़ा करने जा रहा है। वो बड़े बड़े पदों पर हो गए, बड़े ही आशीषित हो गए, हर एक रीति से पढ़ाई में वो आशीषित हो गए, फाइनेंस में भी आशीषित हो गए, वो ऊंचे ऊंचे पदों पर प्रभु उन्हें ले जाएगा। आप कौन हो वो मायने नहीं रखता। आपकी पीढ़ी आप बदलने जा रही है। शैतान आपके पीछे इसलिए पड़ता है क्योंकि यहां से सिर्फ आपका जीवन नहीं बदल रहा, आने वाली जनरेशंस बदल रही है। जब आप अभिषेक को पा रहे हो प्यारो, आने वाली जनरेशंस बदल रही है, आने वाली पीढ़ियां बदल रही है। आपको युद्ध जारी रखना है, आपको ये लड़ते रहना है। नहीं अभिषेक को पाता रहूंगा, मैं ज्यादा पाऊंगा, क्योंकि मैं ही नहीं बदलने वाला, मेरी पीढ़ियां बदल रही है। मेरा इतिहास भुला दिया जाएगा, मेरा इतिहास मिटा दिया जाएगा जब मैं अभिषेक को पाकर आगे बढ़ूंगा। लोग भूल जाएंगे मेरा पिता कौन था, लोग भूल जाएंगे मैं कौन था, लोग भूल जाएंगे मेरी पीढ़ियां कहां पर थी, कितने छोटे, कितने गिरे हुए, कितने कीचड़ में थे, कुछ नहीं था, गरीब थे, कुछ आशीष नहीं थी। मेरा इतिहास भुला जाने वाला है खुदा। हालेलुया। यहां से पूरी पीढ़ी चेंज होने जा रही है प्यारो। ये अभिषेक को बनाए रखे, ये आग को बुझने न दीजिए। शैतान प्रयत्न करेगा आपको गधियों के पीछे ले जाए, फालतू बातों में आपको व्यस्त रखे, फालतू बातों में आप दौड़ते रहो, प्रभु के साथ रिश्ता ना बनाए रखो, दुआ ना करो। थोड़े टाइम में वो चाहेगा कि आप ठंडे हो जाओ। आज दो घंटे दुआ कर रहे हो, फिर से वो चाहेगा पंद्रह मिनट पर आ जाओ और आपका अभिषेक का लेवल कम हो जाए, क्योंकि वो चाहता है आप सिर्फ गद्दियों तक सीमित रहो, आपकी जरूरतों के तक सीमित रहो, आप अभिषेक को ना पाओ।
क्योंकि वो जानता है अगर आपने अभिषेक को पा लिया, गदिया तो मिलने ही वाली है, आपकी पूरी जनरेशन बदलने वाली है। हालेलुया। आए अपने स्थानों पर खड़े हो जाए। बाकी की बातों को हम फिर कभी सीखेंगे, लेकिन आज हम कहना चाहते प्रभु से, प्रभु मैं चाहता हूं मैं मेरी गद्दियों के पीछे ना दौड़ूं, मैं सिर्फ इस दुनिया की संसार की बातों के पीछे ना दौड़ूं, मैं तेरी बातों के पीछे लगा रहूं, अभिषेक में बढ़ने के लिए मेहनत करता रहूं। आइए हम प्रार्थना में जाए प्यारो, और हम आज दुआ करने जा रहे प्यारो कि प्रभु हमें इस अभिषेक में बढ़ने के लिए कमिटेड बनाए। प्रभु अनुग्रह दे कि हम गद्दियों के पीछे, मतलब फालतू की बातों के पीछे न भागे। हाथों को उठाए और कहे मैं फालतू की बातों के पीछे नहीं भागूंगा। चेयर्स ले लीजिए, दो भाग में आप डिवाइड हो जाइए, बीच में रास्ता रखे ताकि प्रभु अगर अपने दासों को अगुवाई देता है बीच में आकर आपके लिए दुआ कर पाए और दुआ करना जारी करे, दुआ करना शुरू करे। प्रभु मुझे गद्दियों के पीछे नहीं भागना है, फालतू की बातों के पीछे नहीं भागना है, गंभीरता में बने रहना, ह- हंसना चिल्लाना बंद करे। बहुत गंभीर समय में हम आ गए प्यारो, आप दुआ में रहिएगा, ऐसा ना हो प्रभु अपना सामर्थ्य उंडेले आप खाली हाथ जाओ। रिसीव करने के लिए अपने आप को प्रिपेयर करिए, रिसीव करने के लिए अपने आप को प्रिपेयर करिए। आपकी जनरेशंस प्रभु बदलने जा रहा है, इसलिए आपको गंभीर रहना पड़ेगा प्यारो। ये आसान सफर नहीं होगा, इतना आप मानते हो उतना आसान नहीं होगा। शैतान हमेशा प्रयत्न करेगा कि सामर्थ कम हो जाए, ये अभिषेक कम हो जाए, आप डिसिप्लिन में ना रहो, आप आज्ञाकारिता में ना रहो, आप प्रभु के दासों की सुनना बंद कर लो, लाइटली लो। और किसी भी रीति से शैतान चाहेगा ये अभिषेक में आप गिरो, इस अभिषेक को कम किया जाए, या तो आप ये अभिषेक को गवा दो। लेकिन आपको आज डिसाइड करना है, प्रभु मैं गद्दियों के पीछे, फालतू की बातों के पीछे मेरा समय अब से जाहिर नहीं करूंगा, कहीं पर भी लापरवाह नहीं रहूंगा, क्योंकि अगर अभिषेक आया गदिया तो मिलने ही वाली है। अगर अभिषेक आया तो मुझे फालतू की बातों की चिंता करनी नहीं पड़ेगी, चंगाई आने ही वाली है। अगर अभिषेक पा लिया छुटकारा आने ही वाला है। अभिषेक पा लिया आशीष पाने ही वाला हूं, कर्जा दूर होने ही वाला है, चंगाई को पाऊंगा, छुटकारे को पाऊंगा, द्वारों को खुलता देखूंगा। लेकिन मैं किसी भी रीति से अभिषेक को गंवाना नहीं चाहता, क्योंकि ना सिर्फ मेरा जीवन बदल रहा है, आने वाली नस्लें पीढ़ियां बदल रही है। यहां से बहुत ही बड़ा काम प्रभु आपके जीवनों में कर रहा है प्यारो। गंभीर रहे इसके विषय में, गंभीर रहे इसके विषय में। हाथों को उठाए और कहे प्रभु मैं गद्दियों के पीछे नहीं भागूंगा, मैं गद्दियों के पीछे नहीं भागूंगा, मैं गद्दियों के पीछे नहीं भागूंगा। बीच में प्लीज जगह रखना थोड़ी, अगर प्रभु अगुवाई देता है तो हम आपके लिए दुआ कर पाए। हाथों को उठाकर कहे प्रभु तू अनुग्रह दे, कोई भी ऐसी बात जो अभिषेक से मुझे कमजोर कर सकती है, अभिषेक में मुझे निर्बल कर सकती है, मैं उसके पीछे ना भागूं, उसके पीछे ना जाऊं।
ओ हालेलुया। कहिए कहिए, मांगे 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 मांगे। प्रभु से कहे, प्रभु मुझे अभिषेक में बढ़ना है। गद्दियों को छोड़िए प्यारो, फालतू बातों को छोड़िए। वो गद्दियाँ व्यस-, व्यसन हो सकती है, वो गद्दियाँ आपकी चिंताएं हो सकती है, वो गद्दियाँ आपकी फिक्र हो सकती है, वो गद्दियाँ पाप हो सकती है, वो गद्दियाँ टीवी सीरियल हो सकती है, वो गद्दियाँ गलत संगति हो सकती है, वो गद्दियाँ गलत आदत हो सकती है। अगर आपको अभिषेक पाना है तो गद्दियों के पीछे दौड़ना बंद करिए प्यारो। आप परमेश्वर के पास आइए। आप हारे ही रहोगे, थके ही रहोगे, खाली हाथ रहोगे। जब तक आप गद्दियों के पीछे दौड़ रहे हो कुछ नहीं पाओगे। साउल तब तक कुछ नहीं पाया जब तक वो गद्दियों के पास दौड़ रहा था, गद्दियों के पीछे दौड़ रहा था। एक टाइम आया वो थक गया, उसने कहा हम कुछ नहीं पा सकते, अब खाली हाथ है, हमारे पास कुछ नहीं है आज, क्योंकि हम निष्फल हो चुके हैं। आप में से जो लोग निष्फल हो, हो चुके हो प्यारो, आज प्रभु से कहिए, प्रभु मैंने गद्दियों को बहुत ढूंढा, मैंने आशीषों को बहुत ढूंढा, अपनी रीति से प्रयत्नों को बहुत किया, लेकिन आज मैं अपने प्रयत्नों को बाजू पर रखता हूँ, गद्दियों के पीछे दौड़ना बंद कर रहा हूँ। मैं आपके पीछे दौड़ूंगा, मैं अभिषेक के लिए प्रार्थना करूंगा, आपसे संगति में जुड़ा रहूंगा, संगति में बना रहूंगा, आपके दास जो कहते उसे फॉलो करता रहूंगा। ओ प्रभु आपकी उपस्थिति में आऊंगा, मैं मेरी हार को जीत में बदलता हुआ देखूंगा। ओ आज भले मैं खाली हाथ हूँ, गधिया हाथ मेरे हाथ नहीं लगी, आशीष से मेरे हाथ नहीं लगे, आने वाले दिनों में लगेंगे जब मैं अभिषेक को पाकर आगे, आगे बढ़ता जाऊंगा। आज जो मैंने नहीं पाया कल मैं पा लूंगा। आज भले मैं खाली हाथ हूँ, निराश हूँ, निष्फल हूँ, ओ लोग मुझ पर हंसते होंगे, लेकिन कल का दिन मेरा होगा। अगर मैंने अभिषेक में बढ़ लिया तो कल का दिन लोग मेरे, मुझे देखकर मुंह में उंगली डाल देंगे अगर मैं अभिषेक में बढ़ गया तो। कल का दिन मेरा है, कल, कल मेरी है, आने वाला दिन मेरे है, आने वाला 2023 मेरा है। मुझे अभिषेक में बढ़ना है, मुझे अभिषेक को पाना है, और पाना है, और पाना है, और पाना है, और पाऊंगा, और पाऊंगा, और पाऊंगा, और मेरी गदिया अपने आप मिलेगी, मेरी जरूरत अपने आप पूरी होगी जब मैं अभिषेक को पाता रहूंगा। प्रभु में बढ़ता जाऊंगा, प्रभु की सामर्थ को पाता जाऊंगा, अपने आप मेरी जरूरतों को पूरा होना ही होना है। हालेलुया, हालेलुया। एक ही दुआ करे, प्रभु मुझे तेरी सामर्थ चाहिए प्रभु, और अभिषेक चाहिए, और अभिषेक में बढ़ना है, उसके लिए मुझे गंभीर बना। शैतान मुझे कहीं पर भी लापरवाह न बना दे, मैं फिर से ठंडा नहीं होना चाहता। क्या ये दिन आप गंवाना चाहते हो प्यारो?
क्या ये दिन आप गंवाना चाहते हो प्यारो? ओ हालेलुया। मुझे एज ए प्रभु के दास प्रभु से कहना पड़ेगा, प्रभु मुझे जो इम्पोर्टेंट है उसके पीछे दौड़ना है, बाकी की ब्लेसिंग अपने आप आने वाली है। मेरी मिनिस्ट्री की जरूरत अपने आप पूरी होने वाली है। जब मैं गधियों के पीछे नहीं दौड़ूंगा, मिनिस्ट्री की जरूरत मैं अपने आप नहीं पूरा कर सकता। मैं जब अभिषेक के पीछे दौड़ूंगा, मिनिस्ट्री की जरूरत अपने आप पूरी होगी। मैं जब भेड़ों के पीछे दौड़ूंगा, हो सकता है अभिषेक को गवा दो, लेकिन जब मैं अभिषेक के लिए दौड़ूंगा, मेरी भेड़ें अपने आप आशीषित होने वाली है। जो मैं नहीं दे सकता उनको, मेरी केयर नहीं दे सकती, वो जब मैं अभिषेक पाकर जाऊंगा उनके बीच में, वो अभिषेक अपने आप मेरी कलीसिया में आशीषों को लाएगा। मुझे भी कहना है प्रभु मुझे लापरवाह नहीं रहना है, चाहे कुछ भी हो जाए, इस अभिषेक में मुझे बढ़ना है। गधियों के पीछे, फालतू की बातों के पीछे प्रभु मैं ऐसे तेरे दास नहीं दौड़ूंगा। आप भी कहिए प्रभु फालतू की बातों के पीछे मैं तेरी बेटी होने के नाते नहीं दौड़ूंगी, मैं तेरा बेटा होना होने के नाते नहीं दौड़ूंगी। मुझे केयरफुल बना, मुझे केयरफुल बना, मुझे लापरवाह नहीं बनने देना यीशु। कहिए, कहिए, कहिए प्यारो, आज की दुआ आपको लापरवाह होने से बचाएगी, आपकी आज की दुआ आपको डाइवर्ट होने से बचाएगी। आज की दुआ आपको गद्दियों के पीछे दौड़ने से बचाएगी। आप आज की दुआ आपको बनाए रखेगी अभिषेक में, और उसके लिए प्रभु आज आपके ऊपर अनुग्रह करेगा। लेकिन मांगते रहे, मांगते रहे, मांगते रहे। कहिए प्रभु गद्दियों के पीछे दौड़ने से बचाना, मैं डाइवर्ट ना हो जाऊं। कहिए, कहिए, दुआ करिए प्यारो, दुआ करिए। अभी समय सामर्थ मांगने का नहीं है, अभी समय सिर्फ प्रभु से कहने का है, प्रभु गद्दियों से बचाना, प्रभु ऐसी फालतू की बातों के पीछे दौड़ने से बचाना। ये मूल्यवान दिन है जो हमने पाए हैं, चाहे कुछ भी हो जाए मैं फालतू की बातों के पीछे न दौड़ूं, पाप के पीछे न दौड़ूं, वो जो व्यसन मैंने छोड़े उसके पास में न जाऊं, वो जो डेड प्रेयर लाइफ थी वो नहीं चाहिए मुझे। मैं ये आग को बनाए रखना चाहता हूं, मेरी प्रेयर लाइफ को मैं नहीं गंवाना चाहता। उसके लिए चाहे कोई भी गधिया मुझे जाने देनी पड़े, घर का काम आपकी गधिया हो सकती है, आपकी जिम्मेदारी आपकी गधिया हो सकती है प्यारो, आपकी चिंता आपकी गधिया हो सकती है। कहिए प्रभु से, प्रभु मैं अभिषेक को बनाए रखने के लिए जो भी गधियों को छोड़ना पड़े मैं छोड़ूंगा आज से, उसके पीछे नहीं दौड़ूंगा, चाहे वो गधिया कोई भी हो, मेरे लिए बहुत कीमती हो। साउल के लिए वो उसकी पूरी प्रॉपर्टी थी, उसके पिता ने सौंपी हुई जिम्मेदारी थी, लेकिन जब उसने अभिषेक के लिए कदम बढ़ाया प्यारो, वो जिम्मेदारी वो पूरी कर पाया। आप अपनी जिम्मेदारियों को पूरी करोगे जब आप अभिषेक को पाओगे। लेकिन अभिषेक के लिए गधिया के साथ कॉम्प्रोमाइज ना करे, गधियों के लिए अभिषेक को नहीं गवाना है। हाथों को उठाए, कहे प्रभु मैं गधियों के लिए अभिषेक को नहीं गवाऊंगा। सुनिए, साउल के पास मौका था, जब उसके साथ वो व्यक्ति था, उसने कहा चल प्रभु के दास के पास जाए। वो कह सकता था गधियों का क्या होगा, गधियों का क्या करेंगे। लेकिन उसने कहा गधियों को जाने दो, हमसे जितना हो सकता था हमने कर दिया, हम फेल हो चुके हैं, अब हमें गधियों की नहीं प्रभु की जरूरत है। आप गधियों के पीछे बहुत दौड़े हो, मैं दौड़ा हूँ, हमें अब गधियों की नहीं प्रभु के सामर्थ्य और अभिषेक की जरूरत। आए आराधना में जाए, प्रभु से कहे प्रभु गधिया नहीं मुझे तू चाहिए, गधिया नहीं यीशु तू मुझे चाहिए। जो भी गाना प्रभु आत्मा में देता है, प्रभु के आगे हम जाना चाहते हैं, अपने आप को कमिट करना चाहते हैं। जो भी पहली बार आए हम आपके लिए दुआ करेंगे, जो भी पहली बार आए हम आपके लिए दुआ करेंगे। आप खड़े रहिए, हम ज़रूर आपको समय देंगे, लेकिन ये मु- महत्वपूर्ण समय है। हम प्रभु से कहेंगे प्रभु गदिया नहीं मुझे तू चाहे। जो भी गाना प्रभु आपको आत्मा में देता है, आइए आराधना में जाए। अगर आप चाहते हो घुटनों पर आकर मैं कहूँ प्रभु से, प्रभु मैं गद्दियों के पीछे नहीं दौड़ूंगा, प्रभु से कहिए घुटनों पर आकर। अगर आप हाथों को उठाकर कोने में कहीं दुआ में बैठकर कहना चाहते हो, कहिए प्रभु से, प्रभु मैं गद्दियों के पीछे नहीं दौड़ूंगा, मुझे तू चाहिए। साउल के पी- पास दो ऑप्शन थे, अभिषेक पाने के लिए जाए या तो गद्दियों के पीछे दौड़े। क्या आज ये आपका कमिटमेंट है कि मैं गद्दियों के पीछे नहीं दौड़ूंगा, मैं अभिषेक को पाने के लिए यीशु की प्रेजेंस में हर रोज जाऊंगा, हर रोज प्रभु के चरणों में बैठूंगा, हर रोज मैं दुआ में बना रहूंगा, हर रोज वीक में जब भी प्रभु अगुवाई दे उपवास करूंगा, पवित्रता में बढ़ूंगा, जो भी मुझे कीमत चुकानी पड़े चुकाऊंगा, लेकिन मैं अभिषेक की ओर बढ़ूंगा। मेरी दिशा मैं नहीं छोड़ूंगा। जो दिशा मैं आज तक बढ़ा हूं, मैंने बहुत आशीषों को पाया है। ये महत बहुत ही आशीष आशीषित दिनों को हमने देखा है, हम इसे गंवाना नहीं चाहते। अगर हमने दिशा डाइवर्ट कर दी प्यारो, ये गवा बैठेंगे। कहिए प्रभु से मैं गद्दियों के पीछे जाने से रोकना। मैं मेरे लिए अनुग्रह मांगूंगा, अब अपने लिए अनुग्रह मांगे। कहिए प्रभु से, प्रभु मुझे गद्दियों के पीछे नहीं जाना, गद्दियों के पीछे जाने से मुझे बचा।